हाई एवरिवन मैं हूँ आकास रजाक और आप देख रहे है आरेस फिल्म प्रोडक्शन बहुत सरे राइटर्स मुझे अलग लगतर से कॉंटेक्ट करने की कोशिश कर रहे है जैसे इमेल पर इंस्टाग्राम पर और कमेंट बॉक्स में और वो लोग मुझे पूछ रहे है कि आजकल फिल्म इंडस्ट्री में काम बंध है या चालू है देखिए फिल्म इंडस्ट्री का क्या हाल है आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ आपके मन में ये डाउट है कि जब भी आप अपने स्टोरी को सेल करने के लिए आप किसी प्रोडूसर को पिछ कर रहा है तो वहां से रिटर्निंग जवाब में यह आ रहा है कि हम लोग अभी कोई भी प्रोजेक्ट नहीं ले रहा है तो ऐसा क्यूं हो रहा है मैं आपको बता रहा हूं तो अगर आप एक राइटर है तो इस वीडियो को पुरा लास्ट तक जरूर देखिए देख और वह भी बहुत रेस्ट्रिक्शन के साथ हो रहा है लेकिन 99 परसेंट जो है वह काम बंद है तो इसमें क्या है कि अभी जो प्रोडूसर्स है यानि फिल्मेकर्स है वो लोग नए प्रोजेक्स को नहीं ले रहा है अभी जो फिल्म इंडस्ट्री की हालत है वह बहुत खरा स्वारचिंट में तो अभी क्या है कि फिल्मेकर्स जो है कुछ हम और घाते में जा रहा है कि फिल्मेक प्रोडूसर्स है बहुत सरे प्रोडूसर्स जो है वो लो लोग खुथ का भी पैसा लागा थे लेकिन बहुत सरे प्रोडूसर्स जो है वो फाइनेंसर्स से फाइनेंस ले रहते हैं तो ऐसे में उन्हें ये टेंशन बना रहता है कि फाइनेंसर्स को वो पैसे रिटर्न कैसे करेंगे तो देखें यहां पर प्रोडूसर्स को अभी नए फाइनेंसर्स भी नहीं मिल रहा है तो जब producers को नए finances नहीं मिलेंगे तो नए नए projects कैसे करेंगे अभी और इसलिए अभी COVID की situation में वो लोग finance लेकर भी क्या करेंगे COVID की situation में अगर कोई finance ले भी लेते है प्रडूसर अपना work की start भी कर देता है तो भी वो अभी COVID की situation में start नहीं कर पाएगा क्योंकि इतनी खराब situation है कि लोग शूट पर नहीं आ पाएंगे कितने भी precautions ले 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 शूट करना बहुत मुश्किल होगा तो इसलिए इस situation में जो फिल्मेकर से वो लोग avoid कर रहे है फिल्म की shooting करना फिल्मेकिंग करना तो ऐसे में वो लोग अभी finance वेगरा भी नहीं ले रह रहे हैं तो यह हाल है और ऐसे में जब फिल्में ही नहीं बना रहे है तो जाहिर सी बात है कि किसी भी राइटर को मना ही करेंगे अगर वो कोई भी राइटर अपने story को screenplay को script को pitch करता है वो सलकर्णी की कोशिश करता हैक तो वो उन्हें मना ही करेंगे कि अभी बोलो कोई नहीं कर रहा है तो फिल हल अभी जो है वो फिल्म इंडस्ट्री में लगभग काम बंद है तो राइटर्स जो है वो अभी अपना टाइम को यूटिलाइस कर सकते manuscript को लिखने में आप अच्छी-अच्रिप्स लिखिए नए-ने आइडिया पर-च्रिप्त को लिखिए और इस्क्रिप् archives को लिखे ए कृषिए कवा लगलग आप कि अन wrist की एक इसको लाग कीज़ेंगे बढ़ जाएंगे छानसज बिल्कुल ना के बराबर है वह ज्कुन बहुत हिसं उम्हिंस करता हूं कि आपको कि आपके ऑपके सवालों के व抗य तो जल्दी दिए वीडियो को लाइक और शेयर चैनल पर नहे हैं तो सब्सक्राइब जरूज कर लिजे फिर मिलते हैं लोग एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए अगर आप एक प्रोफेशनल फिल्म स्क्रिप्ट राइटर बनना चाहते हैं तो आप फिल्म राइटर डारेक् लीए ओनलाइन इस्क्रिप्ट राइटिंग को जॉईन कर सकते हैं इस कौर्स का नाम है ए टूझेड इस्कृप राइटिंग कोольз जिसे आप अपने घर बैठे वट्यौटच की मदद से कर सकते हैं चार महिने के कर सकोम मेnhे के वीडियो के माध्यम से एक्जामपल सही तिखाया जाएगा कोर्स की सिलेबस स्क्रीन पर दिखाई जा रही है इस कोर्स को हर उम्र के लोग कर सकते हैं जो हिंदी लिखना और पढ़ना जानते हैं कोर्स के दौरान अगर आपको कोई भी डाउट होती है तो आप हमें को छू सकते हैं एक डिस्क्रिप्ट राइटिंग कोर्स को जॉइन करने के लिए या अधिक जानकारी लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉल या वाट्सप कर सकते हैं धन्यवाद